नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे हम सभी रसौली कौन सी बीमारी है। बहुत सारे लोगों ने ये सवाल किया है रसौली कौन सी बीमारी है, तो इसी बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। रसौली या फिर Fibroid एक तरह की गांठ होती है जो कि यूट्रस या फिर बच्चेदानी में फाइब्रस टिश्यूज से बनती है। महिलाओं का यूट्रस तीन भागों में बटा होता है और यह यूट्रस के किसी भी हिस्से में हो सकता है। इसका साइज अलग-अलग हो सकता है। रसौली स्टोन्स से अलग होती है, जैसे कि आपने स्टोन की समस्या सुना होगा या पथरी जिसे कहते हैं, ये वो नहीं है, ये अलग गांठें होती हैं और ये केवल महिलाओं की सेहत से जुड़ी हुई समस्या है। स्टोन की समस्या जो है यानी कि पथरी की समस्या पुरुषों को भी हो सकती है, लेकिन रसौली की समस्या जो है वो महिलाओं को ही होती है। इसमें पीरियड्स के वक्त बहुत अधिक क्लोटिंग होती है, यानी कि ब्लड आता है, असहनीय दर्द होता है, बार-बार मिसकैरेज हो जाता है, प्रेग्नेंट होने में प्रॉब्लम होती है और बहुत सारी समस्याओं का सामना इसकी वजह से महिलाओं को करना पड़ता है। इसका मुख्य जो कारण होता है वो हार्मोन्स का डिसबैलेंस होना होता है, यानी कि महिलाओं में हार्मोनल चेंजेज होते रहते हैं और यही हार्मोनल चेंजेज जब सही से नहीं होते हैं तो उसकी वजह से समस्या होती है। क्या परेशानी होती है ऐसे में, हमने आपको बताया कि प्रेगनेंसी होने में दिक्कत होगी, दर्द होगा और ब्लीडिंग होगी। और रसौली क्या होती है, तो आमतौर पर हार्मोन डिसबैलेंस के कारण यूट्रस में रसौली बन जाती है, लेकिन सेहत संबंधी अन्य समस्याएं भी इसके जो जिम्मेदार हैं वो हैं। हार्मोन्स बिगड़ने की वजह हर किसी के साथ अलग-अलग हो सकती है। कभी लाइफस्टाइल तो किसी का खान पान सही न होना, किसी के दवाइयों के साइड इफेक्ट के कारण, ये अलग-अलग समस्याओं से हो सकता है। रसौली की समस्या हो, इसको ठीक करना जरूरी होता है। लक्षण क्या है, इसको कैसे पहचानेंगे, तो रसौली के कारण पीरियड्स जो कि हमने आपको पहले ही बताया वो समय पर नहीं आता है, उसका समय इधर उधर हो जाता है, क्लोटिंग बहुत बढ़ जाती है, यानी कि ब्लड क्लॉट होने लगता है और ब्लड के साथ रक्त के थक्के आने लगते हैं। पेट के निचले हिस्से में बहुत अधिक दर्द होने लगता है और ब्लीडिंग अधिक होने लगती है। पेट के निचले हिस्से में भारीपन लगने लगता है और इंटरकोर्स के वक्त दर्द होता है। बार बार यूरिन पास होना और वजाइना से बदबूदार डिस्चार्ज होना भी इसका एक लक्षण है। हर समय वीकनेस रहना, पैरों में दर्द होना और कब्ज की शिकायत रहना भी इसका एक लक्षण होता है। किस उम्र के लोग इसके ज़्यादा शिकार होते हैं ये समझना भी जरूरी है। तो ये सबसे ज़्यादा 16 से 50 साल की उम्र में देखने को मिलती है। इस कारण से महिलाओं को मिसकैरेज या फिर प्रेगनेंसी में दिक्कत होती है। अगर किसी पेशेंट को यानी कि महिला को मोनोपाज के समय में ये समस्या होती है तो उनको सर्जरी की आवश्यकता नहीं होती है, बल्कि दवाइयों से ही उनकी बीमारी कंट्रोल हो जाती है, क्योंकि मोनोपाज के बाद फाइब्रोइड्स के टिश्यूज की ग्रोथ खुद ब खुद बंद हो जाती है। अब यूट्रस निकलवाने की इसमें क्या ज़रूरत पड़ती है, बहुत सारे लोग ये भी सवाल करते हैं। तो कुछ साल पहले तक की बात करें तो तो इसी को माना जाता था इसका इलाज कि यूट्रस निकाल दिया जाए, लेकिन अब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पेशेंट की कंडीशन और रसौली के साइज के आधार पर उसका treatment होता है। कई बार सिर्फ दवाइयों से भी इस समस्या को ख़त्म किया जा सकता है। वहीं पर ऑपरेट करने की स्थिति में भी यूट्रस निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि लेप्रोस्कोपी के ज़रिए बहुत छोटे-छोटे कट्स लगा करके भी रसौली को निकाला जा सकता है। इसके अलावा आयुर्वेदिक इलाज हमने इसी चैनल पर दूसरे वीडियो में बताया हुआ है, उसको भी देख करके आप ठीक कर सकते हैं रसौली को। इसमें इतना ही, चूँकि आप जान चुके हैं कि रसौली क्या है और मुख्य रूप से हमारा उद्देश्य जो था इस एपिसोड का यही था कि आपको बता सके कि रसौली कौन सी बीमारी होती है। तो उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पूर्णतः मिल गई होगी। लाइफस्टाइल को सही रखिएगा तो आपको ये समस्या नहीं होगी। एक रामबाण उपाय की बात करें तो किसी भी प्रकार की बॉडी में सिस्ट हो, यानी कि गांठ हो, वो चाहे रसौली की हो या किसी भी प्रकार की गांठ हो, तो आप कपालभाति कीजिए। इससे मैक्सिमम चांस रहता है कि बॉडी में कहीं भी गांठ होगी तो ठीक हो जाएगी और गांठ नहीं है तो गांठ की समस्या नहीं होगी। तो नियमित रूप से एक्सरसाइज, व्यायाम जरूर किया कीजिए। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारीपूर्ण वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं। ऐसी जानकारीपूर्ण वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ताकि सभी को वीडियो मिल सके। Ayurvedic upchar चैनल फिलहाल इस वीडियो से विदा लेते हैं। जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें और जाते जाते अपना कीमती सुझाव कमेंट्स के माध्यम से जरूर दें। हमें बेहद खुशी होगी और आपके सुझाव हमारे लिए बेहद महत्वपूर्ण होते हैं। धन्यवाद।